ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊंगी, अभी के लिए नहीं, लेकिन तुम इस घर में नहीं रहोगी, तुम्हें जाना होगा। नकली एग्जामिनेशन को भूल जाओ। अगर पता चला कि तुम वो करवा रही हो बिना डेनिस के ये जाने, तो मैं तुमसे दावा करती हूँ। डार्लिंग प्लीज़ सुनो, मेरी बात सुनो।
वो क्या है? मुझे दो, मुझे वो चीज दो अभी।
आप कुछ गलत समझ रही है, सिर्फ मैटरनिटी बेल्ट है, मैं कसम खाती हूँ।
क्या मैटरनिटी बेल्ट? मुझे वो दो, वो चीज मुझे दो। क्या क्या कैसे ये मैटरनिटी बेल्ट कैसे हो सकती है? इससे ये बेल्ट, ये मैटरनिटी बेल्ट।
जब हमारा बच्चा मरा तब क्या तुम्हें कुछ भी महसूस हुआ?
मैं लगभग खुद मर गई थी।
अब मुझे समझ में आया तुम अपनी मॉम के पास क्यों जाना चाहती थी।
तुम दुनिया की सबसे बड़ी झूठी औरत हो।
यह सब तुम्हारी वजह से हो रहा है।
मैं मैं खुद को आप सबको मिसकैरेज के बारे में बताने की हिम्मत नहीं जुटा पाई, क्योंकि मैं आप सबको परेशान नहीं करना चाहती।
शांत हो जाइए।
परेशान? वैसे भी हम सब परेशान होते। हम सब तुम्हारे साथ शोक मना सकते थे, लेकिन तुमने क्या किया? तुम हमेशा नौटंकी करती हो। इस बार तुमने प्रेग्नेंट होने का नाटक किया। तुमने हमसे झूठ बोला।
है, पेट को अभी बाहर निकालो, अभी।
पर तुम सही नहीं हो, तुम्हें समझ में नहीं आ रहा। मैं बस इन्फॉर्मेशन ढूंढने की कोशिश कर रही थी। मुझे बस जानना था कि मेरा मिसकैरेज आखिर हुआ कैसे।
अगर ऐसा कुछ होता तो अब तक सबको पता चल गया होता।
मैं कसम खाती हूँ, मैं करूँगी। मैं इलाज करवाऊंगी। मुझे डेनिस का बच्चा होने वाला है। डॉक्टर ने मुझे बताया कि मैं जल्दी प्रेग्नेंट हो जाऊंगी। मैं मैं बस डोब्रोवॉल्सीज को मिसकैरेज के बारे में नहीं बता सकती। अभी नहीं, बिल्कुल नहीं। मेरा मतलब है, ये बात दादी को मार डालेगी। और डेनिस के पापा, जिनको दिल की बीमारी है, मैं तुमसे विनती करती हूँ, प्लीज़ किसी को भी मत बताना। मैं किसी को पता नहीं लगने दे सकती, ओके? डेनिस को जानना नहीं चाहिए। मैं कुछ भी करूंगी जो तुम चाहो। कि क्या तुम्हें एक गाड़ी चाहिए या एक अपार्टमेंट? मैं तुम्हारे लिए एक अपार्टमेंट खरीद सकती हूँ। क्यों तुम्हें वो चाहिए? तुम बताओ तुम्हें क्या चाहिए, मैं घुटनों पर आ सकती हूँ। प्लीज सिस्टर, प्लीज, मैं तुमसे विनती करती हूँ, ये सब मत करो प्लीज।
नहीं, मैं तुमको देखती हूँ तब मैं सोचने पर मजबूर होती हूँ। मुझे तुम्हारी पोल खोलने की ज़रूरत भी नहीं है। तुम खुद अपनी मुसीबत बुला रही हो जिद से।
शुक्रिया सिस्टर।
ठीक है, मैं किसी को नहीं बताऊँगी, अभी के लिए नहीं, लेकिन तुम इस घर में नहीं रहोगी, तुम्हें जाना होगा। नकली एग्जामिनेशन को भूल जाओ। अगर पता चला कि तुम वो करवा रही हो बिना डेनिस के ये जाने, तो मैं तुमसे दावा करती हूँ। मैं उन्हें सब बताने में बिल्कुल नहीं हिचकूँगी।
घमंडी कहीं की। मेरे लैपटॉप में ताक झाँक कर रही थी, सोच भी नहीं सकते। मैंने सब सोच लिया था, मुझे बस कीव जाना है इस मुसीबत का हल निकालने के लिए और बस मेरा पहले से ही वो बच्चा हो जाता अभी। उसे बस बीच में दखल देना ही था, है ना? <laughs>
ओ Ana, तुम घर पर आ गई। अच्छा है, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए कुछ लेकर आई हूँ।
शुक्रिया, मैं नहीं खाने वाली। मैं वापस डोब्रोवॉल्स्कीज के पास जा रही हूँ, बहुत हो गया। मैं बस यहाँ मिलने आई थी, लेकिन मैंने अपने स्वागत का समय खींच दिया है।
क्या तुम रो रही हो? बताओ क्या हुआ?
मैं ठीक हूँ।
मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। क्या डेनिस तुम्हें वापस ले जा रहा है? रुको, तुम ऐसे भारी सामान नहीं उठा सकती।
जैसे ही उस घर में वापस जाऊँगी वो सब शुरू हो जाएँगे। ओह, उसे कैसा लग रहा है? ये रहा उसका पेट। चलो साथ में डॉक्टर के पास चलते हैं। तो तुम्हारे टेस्ट रिजल्ट्स क्या आए हैं? नहीं, वो मुझे शांति से आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन नहीं करने देंगे। खैर मेरी प्यारी बहन, तुमने सोचा कि तुम मेरे प्लान्स बर्बाद कर दोगी? मैं अटल हूं कि चीजें मेरे हिसाब से चलेंगी, तुम्हारी नहीं। हाँ, मैं कोई तरीका ढूंढ लूंगी। मुझे बस इंसेमिनेशन करवाने की जरूरत है। मुझे परवाह नहीं कि डोनर कौन है। तो देखते हैं उन्होंने आखिर क्या पता लगाया है। इजारा मेडिकल क्लिनिक, एक मल्टी प्रोफाइल एस्टैब्लिश फर्म जहां मरीजों को कंसल्टेशंस दिए जाते हैं। विकसित और नॉन इन्वेजिव ट्रीटमेंट्स, उनके पास एंटी नीडल क्लासेस हैं और कोई अलग एग्जामिनेशंस भी। इजारा मेडिकल क्लिनिक की पॉपुलैरिटी उसकी सुंदर जगह पर आधारित है, जो है मेडिटेरियन कोस्ट में, जो उसका पॉपुलर लोकेशन है। वहाँ पर बहुत शांति है।
मुझे बस इसकी ज़रूरत है। मैंने पहले ही काफ़ी टेस्ट करवा लिए हैं। पहली चीज़ जो मुझे करनी होगी वो है डेनिस को ये मनाना कि वो खुद हमारे विदेश जाने के लिए पूछे, इज़राइल तक।
मॉम, क्या आप खुद को मारना चाहती हैं? डॉक्टर ने आपको मना किया है इतनी सिलाई करने से।
हाँ, लेकिन लगभग हो चुका है। मैं सारे कपड़े एक साथ सिलकर तैयार करना चाहती थी, आना के लौटने से पहले।
गुड डे एवरीवन।
आना,
मैं सबसे मिलकर कितनी खुश हूँ।
तुमने वापस आने का फैसला कर लिया? हम्म।
खैर, तुम्हें देखकर बहुत खुशी हुई। और तुम्हें ऐसे भारी सामान नहीं उठाना चाहिए। तुम हमें कह देती तो हम किसी को भेज देते।
ओह, तुम्हारा पेट ये और बड़ा हो गया है।
हम्म।
ऐना मेरी बच्ची, इस बार मैं तुमसे वादा करती हूँ, मैं अपने सबसे बर्ताव पर रहूँगी। मैं तुम्हें अपनी अनचाही राय और भाषण से और परेशान नहीं करूँगी। मैं ये वादा करती हूँ।
तुम वापस आ गई। मैं तुम्हें बता रही हूँ, ये लड़का है, और सिर्फ एक लड़का ही नहीं, एक जायंट, इतना बड़ा पेट। तुम्हारी प्रेगनेंसी में इतनी जल्दी फीटस बहुत बड़ा है। देखो आना, तुम इतनी नाजुक हो, मुझे लगता है तुम्हें सी सेक्शन करवाना पड़ेगा। हाँ।
ओसाना।
ओह, मैंने रोलर कोस्टर नहीं पहने जब से मैं बॉस्टन में थी। ये बहुत ही अच्छा है। <laughs> ओहो।
ओह, आराम से। क्या तुम्हें यकीन है तुमने कभी रोलर स्केटिंग की है?
हाँ।
हाँ, तुम सोचते थे कि तुम कुछ भी कर सकती हो, लेकिन मैंने तुम्हें
ये ज़रूर पेड़ पर चढ़ना तो नहीं है। सारे बच्चे इन चीज़ों के साथ कितनी तेज चलते हैं। <laughs> ये कितना डेंजरस।
आराम से देखो। <laughs> क्यों ना हम एक ब्रेक ले लें?
नहीं, मैं नहीं थकी।
लेकिन मैं थक गया हूँ।
<laughs> हम ठीक है।
आराम से, आराम से, ध्यान से।
<laughs> ओ,
एक सेकंड रुको।
उप्स।
ओ, आ, आराम से बैठो। ओहो।
क्या तुम ठीक हो?
मैं फिर दोबारा कभी रोलर स्केट्स नहीं पहनूँगा, बिल्कुल नहीं।
ये ज्यादा देर नहीं चलेगा।
हाँ?
ये बीत जाएगा।
मैंने अंतरिक्ष के बारे में पढ़ा है। वो स्पेसशिप पे पूरे वॉइड पे घूमता है और इकलौते प्लैनेट से गुजरता है जहां पर इंसान जिंदा रह सकता है। और ये इन दोनों का क्या चल रहा है?
हम तो बस मूवी देखने जा रहे थे।
हाँ।
हेलो।
मैं कसम से कहती हूँ, तुम बस इस शहर में कहीं नहीं छुप सकते।
हम्म ये रहा मैं जो टेलीविज़न चैनल की जनरल प्रोड्यूसर को किस करने की कोशिश कर रहा है।
शायद वो भी तुम्हें किस करने की कोशिश कर रही हो।
हनी, तुम वापस आ गए हो।
जैसे ही मैंने सुना सब काम खत्म करके तुम्हारे पास दौड़ा चला आया। हेलो बेबी, क्या मैं इसे छू सकता हूँ?
हाँ, ज़रूर छू सकते हो।
<laughs>
By the way, thank you so much हमारे बेबी के लिए क्रेडल बनाने के लिए। तुमने बहुत अच्छे से सोचा है। मेरा मॉम के साथ रहने का फैसला कितना भयानक था। मेरी बहन बस सहने के लायक नहीं थी। मुझे नहीं पता वो क्या सोच रही थी। वैसे मुझे तुम्हें बताना होगा, प्रेग्नेंट औरतों के लिए एक विशेष रिजॉर्ट है।
और तुम वहां जाना चाहती हो पर तुम्हारी तबीयत ठीक है?
नहीं, मैं ठीक हूँ। बस बात यह है कि मेरे काउंसलिंग डॉक्टर ने मुझे उनके रिजॉर्ट का सुझाव दिया।
हम्म।
वैसे मुझे एक अंदाज़ा मिला कि वो इसराइल में मेडिटेरियन कोस्ट पर है।
इज़राइल में?
हाँ, वो औरतों की डिलीवरी के लिए बहुत अच्छे से तैयार करते हैं। वहाँ प्रेग्नेंट औरतों के लिए कई इलाज है, मसाजेस हैं और बहुत सारे स्विमिंग पूल्स हैं। वो प्रेग्नेंट औरतों के लिए खास जिम्नास्टिक सुझाव देते हैं, जिससे डिलीवरी मेरे लिए काफ़ी आरामदायक हो। वहाँ स्टाफ काफ़ी प्रोफेशनल है। ये देखो, मैं सच में वहाँ जाना चाहती हूँ, चाहे वो सिर्फ एक महीने के लिए क्यों ना हो। मैंने उन्हें कॉल किया था, उनके पास वैकेंसीज हैं।
इसमें साफ लिखा है ये क्लिनिक है, कोई रिसोर्ट नहीं।
हाँ, ये क्लिनिक है, पर वहाँ किसी को आराम का वक्त मिल सकता है जब तक वो डिलीवरी की तैयारी करेंगे। हनी, प्लीज़ मुझे समझने की कोशिश करो। तुम देख सकते हो कि मैं कितनी डरी हुई हूँ। मैंने सब तरह की घटनाएं सुनी हैं, वो भी डिलीवरीज के दौरान।
<laughs> ठीक है, तुम और मैं दोनों चल सकते हैं। ऐसे में हम दोनों बच्चे का ख्याल रखेंगे। आ, वैसे जाने का कब सोच रही हो?
उम, कल अगर मैं जा सकती हूँ। वैसे डॉक्टर ने कहा था जितनी जल्दी जाऊँ उतना बेहतर है।
नहीं, मैं दो हफ्ते के लिए कहीं भी नहीं जा सकता। हम एक नई फैसिलिटी शुरू कर रहे हैं और
हम्म, ये तो बहुत बुरा है। तो फिर मैं खुद जा सकती हूँ। तुम बाद में मेरे पास आ सकते हो। मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी, ओके बेबी?
नहीं, बात यह है कि मैं तुम्हें कहीं भी अकेले नहीं जाने दे सकता। तुम चाहो तो मैं मॉम से या ग्रैंडमा से बात कर सकता हूँ, वो तुम्हारे साथ चली जाएंगी।
हनी, मुझे माफ़ करना पर मैं मुझे बस थोड़ा सा वक्त चाहिए तुम्हारे साथ या अकेले खुद से। ठीक है?
ये रही आपकी चाय। पता नहीं आना को वो चीज़ें पसंद आएंगी या नहीं जो मैंने बच्चे के लिए बनाई हैं।
मुझे सच में नहीं लगता कि वो कैसे पसंद नहीं करेगी, वो सब बहुत प्यारे हैं।
हाँ, क्या आपने अभी तक उसका बम्प देखा है?
हाँ, बिल्कुल मैंने देखा है।
मैं आपको बता रही हूँ, मुझे लगता है कि ये एक प्यारा सा लड़का है।
तो फिर उसे होने ओह, एक लड़के का बम?
हाँ, एक बॉय बम्प। लेकिन उसमें गलत क्या है मैडम जी?
एना को सच में अब थोड़ा बड़ा बम मिला है। अरे बाप रे, अरे बाप रे, शायद मैं कपड़े के नाप के बारे में गलत थी। शायद मुझे उसे और बड़ा बनाना चाहिए था। मुझे नहीं पता था।
जो लड़के होते हैं उनकी हाइट जल्दी बढ़ती है।
ओ नहीं, अरे बाप, कुछ सरप्राइज़ जो मैंने उसे दिए थे, मैं बस स्टिच करती गई, स्टिच करती गई और देखो क्या हो गया।
हाँ। लेकिन इसका साइज़ अभी परफेक्ट है, आना इसमें फिट हो जाएगी। वो अभी उसे पहन सकती है और बाद में आप उसे नया सिल देना, वो ठीक रहेगा।
मैं स्टिच नहीं करती हूँ, मैं स्टिच करती हूँ, मैं पहले से ही कुछ बना हुआ लेती हूँ और फिर उसे स्टिच करती हूँ।
हाँ बाबा, आप स्टिच करती हैं। मुझे पूरा यकीन है कि दूसरी ड्रेस आप इससे भी खूबसूरत बनाएंगी। चलिए अब चाय पीते हैं।
मैं तुम्हारी बात मानती हूँ, तुम बिल्कुल सही हो। मैं जो करूँगी वो ये है कि मैं एक और बड़ा कपड़ा दूंगी और फिर उससे भी बेहतर स्टिच करूंगी।
मैं बहुत रिलैक्स्ड हूँ।
हम्म,
पेट्रो और मैं आज फिर से रजिस्ट्री ऑफिस गए थे।
ये तो अच्छी बात है।
हम्म।
मामा ओलिया, आपको भी एक मास्क लगाना चाहिए। ये सच में कमाल का है।
जब मैं और पेट्रो वहाँ गए थे तो वहाँ पर क्लर्क ने हमें बताया कि उसने वहाँ 20 सालों तक काम किया है और उसने बताया कि जोड़ियाँ शादी की रजिस्ट्रेशन रोक देते हैं और फिर वापस आते हैं और उनकी शादियाँ मजबूत होती हैं।
ये तो अच्छी बात है।
मेरा पेट्रो कंस्ट्रक्शन साइट पर कितनी मेहनत काम कर रहा है। उसने थोड़ा वजन घटाया है। हाँ, बड़ा थका हुआ रहता है।
हाँ, बेचारा थका हुआ पेड्रो। अगर उसने चीजों को हल्के में नहीं लिया होता तो शायद वो इतना थका हुआ और गरीब नहीं होता। वो इस वक्त अपने खुद के किचन में होता।
वो चीजों को हल्के में नहीं लेता।
ल्यूबा, प्लीज मुझे उसके बारे में बात नहीं करनी है।
हेलो।
हाय बेटा, तुम इतनी देर से क्यों लौटी हो?
हे,
आना डब्रोवस्की इसके पास चली गई है।
ये एक अच्छा आइडिया था। मैं खाना नहीं खाऊंगी। Good night.
क्या इसकी एंड्रिया से लड़ाई हुई?
हम्म, या शायद Ana के साथ।
ओह।
हनी, क्या तुम आ रही हो?
हाँ, मैं वहीं पहुँच रही हूँ हनी। खैर मुझे नहीं पता, मैं थोड़ा आराम कर लूँगी। अगर डेनिस को पता चल गया तो वो मुझे कभी माफ़ नहीं करेंगे। नहीं, मैंने सब कुछ सोच लिया है। कल की फ्लाइट और फिर वो क्लिनिक और फिर बस मैं प्रेग्नेंट, किसी को पता नहीं चलेगा। मुझे पता था मेरी प्यारी बहन, मैं तुमसे बाद में निपटूंगी। जब तक मैं पकड़ी नहीं जाती, मुझे बस एक रात बितानी है और कल रात से मैं यहाँ रहूंगी ही नहीं।
बेटा, मैं चाहती थी कि
नहीं, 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 मैं ये नहीं कर सकती। डेनिस, डेनिस, डार्लिंग प्लीज सुनो, मेरी बात सुनो।
गुड मॉर्निंग बेटा।
गुड मॉर्निंग।
मुझे बताओगी कि क्या चल रहा है Yana?
कुछ भी नहीं चल रहा।
तुम्हारा काम कैसा चल रहा है?
सब कुछ ठीक है, बात करने के लिए कुछ नहीं है।
नहीं, ठीक नहीं है। ये नींद में डेनिस का नाम क्यों ले रही थी? क्या चल रहा है इन दोनों के बीच में? और Ana के यहाँ से जाने से इसका क्या संबंध हो सकता है?
मॉम, क्या कुछ है जो आप कहना चाहती हैं?
हाँ, एक्चुअली Yana प्लीज मुझसे बात करो, तुम्हें बेहतर महसूस होगा और शायद मुझे भी।
जैसा मैंने कहा, कहने के लिए कुछ नहीं है, सब ठीक है।
पता नहीं ये मुझसे खुलकर बात क्यों नहीं कर रही। एंड्री के साथ शादी टल गई थी, किसी को अब वो याद भी नहीं है। Ana और डेनिस हर वक्त लड़ते रहते हैं। क्या Yana और डेनिस के बीच कुछ चल रहा है? नहीं, मैं इस पर यकीन नहीं कर सकती। क्या इनका अफेयर चल रहा है?
मॉम, मुझे लगता है किचन में कुछ जल रहा है।
ओह दलिया, ये दलिया जल गया।
क्या तुम वैसा ही रिसोर्ट यूक्रेन में नहीं ढूंढ पाई?
बिल्कुल, वो इतना दूर क्यों होना चाहिए?
असल में वहाँ पर दवाइयाँ दुनिया में सबसे अच्छी हैं।
उसका दवाई से क्या लेना देना है? वो रिजॉर्ट के बारे में बात कर रहे हैं ना? ठीक है, वैसा ही हमें बताया गया है, है ना?
देखिए प्लीज़ आप लड़ना बंद कीजिए, हम लोगों ने डिसाइड कर लिया है। टिकट्स और रिजर्वेशंस बुक हो गए हैं। Ana और मुझे अभी काम पर जाना होगा और हम दोनों को आज के काम निपटाने हैं। वहीं से मैं Ana को एयरपोर्ट छोड़ दूंगा।
ऐसे में तुम्हें उसके साथ जाना चाहिए।
ग्रैंडमा, मैं अभी नहीं जा सकता हूँ, मैं बाद में उसके पास चला ही जाऊंगा।
तुमने सुना अभी इसे? मुझे यकीन नहीं हो रहा कि मैं ये सब सुन रही हूँ।
एक फैसिलिटी शुरू करना मजाक नहीं है। डेनिस को वो सब करना पड़ेगा, उसकी कायदे से देखरेख करनी पड़ेगी।
एक मजाक नहीं, तुम्हें लगता है एक प्रेग्नेंट बीबी मजाक है और उसके अंदर का बच्चा मजाक है? उन्होंने अपना फैसला कर लिया और उन्होंने हमें बताने की तकलीफ भी नहीं की, है ना? ओह, तुम लोग बस।
ठीक है, हमें जाना होगा।
उन्हें वो करने दीजिए जो उन्हें अच्छा लगता है, उनके लिए सही है।
क्या पता वहाँ बंदूकों से लड़ाई हो।
माँ, शांत हो जाइए। जहाँ Ana रहेगी वहाँ पर बंदूकों से लड़ाई नहीं होगी।
मैं काम पर जा रही हूँ, बाद में मिलते हैं।
हाँ, मिलते हैं।
मैं कह रहा हूं पांच।
मैं बता रहा हूँ ये सात
देखो, हमें ये असाइनमेंट मिला है। हमें बताया गया था उसे बनाने के लिए। एक मीटर चौड़ा रखें और लंबाई पाँच से सात मीटर तक रखें। पांच रखते हैं।
सात।
पांच। हम सबसे ज्यादा क्यों रखें?
तो हम सबसे कम क्यों करें? मैं अभी वो देखता हूँ और पूछता हूँ कि वो ठीक कितना लंबा होना चाहिए। रुको, मैं अभी आता हूँ।
चलो ठीक है।
मिस्टर डेब्रोविच, क्या आपका एक मिनट मिल सकता है?
ओ हेलो।
हेलो लूबा, कैसी हो?
क्या तुम्हें पता है पेट्रो कहाँ है?
ओ पेट्रो, पेट्रो हमारा बोनस लेने के लिए गया है। तुम देख रही हो, आज हमने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। हायर ऑप्स ने हमें बोनस देने का फैसला किया है।
हम्म, खैर तुम्हारे लिए अच्छा ही है। शाबाश लड़को, मैं तुम्हारे लिए खुश हूँ।
ल्यूबा।
हाय।
हेलो।
हेलो, मैं लंच में तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाई हूँ।
मुझे बहुत जोर की भूख लगी है, मैं अपने हाथ धोकर आता हूँ। हम लोग बहुत देर से बात कर रहे हैं, तुम वहाँ खड़े खड़े मेरा मुंह क्या देख रहे हो? अगर हमने सात मीटर गहरा गड्ढा नहीं खोदा तो वो लोग हमारे ऊपर जुर्माना लगा देंगे, समझे?
कितने मेहनती कर्मचारी हैं। जाओ अपने हाथ धो लो, मेरे पास तुम दोनों के लिए खाना है।
हाँ, हाँ।
डेनिस, डार्लिंग प्लीज सुनो, मेरी बात सुनो।
मैं काम के लिए लौट आई। पेट्रो ने सबको अपने रिगार्ड्स भेजे हैं, तो सब ऐसे ही रहेगा ना भाभी?
लियोबा, क्या तुमने डम्पलिंग्स ज्यादा पका दिए? हमारे पास वैसे ही आलू और मशरूम्स खत्म हो चुके थे। टेबल नंबर फाइव से ऑर्डर्स भी आ चुके हैं। अब हम क्या करेंगे?
ठीक है, घबराओ मत, मैं जाकर उनसे बात करती हूँ। अगर हम किस्मत वाले हैं तो वो समझ जाएंगे।
हम्म,
हाय, गुड डे।
सोरियाना, अब तुम इसे क्या कहोगी? तुमने इस पर नजर क्यों नहीं रखी?
ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि मैं मेन हॉल में थी। आखिर मैं दो जगहों पे एक साथ काम कैसे कर सकती हूँ?
ठीक है, इमरजेंसी है, हमारे पास रेगुलर है टेबल दो पर, और डम्पलिंग्स और आलू के बजाय वो पेट्रो स्पेशल मांग रहा है। हम क्या करें?
पेट्रो इतनी मेहनत कर रहा है, सब सिर्फ इतने के लिए, हम सब उसके बिना बेबस हैं।
हम्म, हम बस ये पेट्रो के बिना नहीं कर सकते। लोग उसके डिशेस खाने आते हैं, हम क्या कर सकते हैं?
ठीक है, अब शांत हो जाओ गर्ल्स, मैं कस्टमर से बात करती हूँ।
ओह नहीं, मत करिए, मैं करूँगी। मैं उन्हें एक मुफ्त की ड्रिंक ऑफर कर देती हूँ। मैं उन्हें बता सकती हूँ कि वो आज का स्पेशल है। मैं उन्हें किसी और तरह से आ, मना लूँगी, शायद वो समझ जाएंगे।
हेलो।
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 मैं बस यहाँ तुम लोगों को अपने केसेस देने आई हूँ, सारे ड्राफ्ट्स भी। मैं एक सफ़र पर जा रही हूँ और मेरी फ़्लाइट आज रात है।
क्या तुम्हें ट्रैवल करने की इजाज़त है?
तुम कहाँ जाने वाली हो?
अच्छी बात है, लेकिन तुम वापस कब आओगी?
वो अभी के लिए एक राज है, तुम्हें आखिरकार पता चल जाएगा।
बता भी दो, सस्पेंस मत रखो प्लीज।
प्रेग्नेंट औरतों के लिए एक रिजॉर्ट है, इजारा मेडिकल इजराइल में।
इजालिया। हम्म।
ये अच्छा है।
ओह, ये तो बड़ा ही सुंदर है।
हम्म।
हम्म।
क्या तुम किसी रिसोर्ट में जा रही हो?
अकाउंटिंग डिपार्टमेंट ने सब कुछ साइन कर दिया है।
हम्म।
हे सिस्टर,
हे सिस्टर।
शुक्रिया आना, मुझे तुम्हारी फाइल्स पहले ही मिल चुकी हैं।
ठीक है, मैं मिलती हूँ तुम सबसे।
Have a good trip Anna.
<laughs> शुक्रिया।
पर वापस जरूर आना।
हम्म।
Bye bye.
मुझे माफ़ करना, पर ये कौन सा सफ़र है?
यहाँ आओ, मैं दिखाती हूँ वो कहाँ जा रही है। अच्छी जगह है, है ना?
कंसल्टिंग और डायग्नोस्टिक्स, आर्टिफिशियल एग्जामिनेशन। आना, रुको,
क्या चाहती हो तुम?
मैं देख रही हूँ तुमने इजराइल में क्लिनिक पर जाने का फैसला किया है। कोई तुम्हारे रास्ते में ना आए। तुम वहाँ प्रेग्नेंट होने वाली हो ना? मैं सोचती हूँ कि बाप कौन होगा।
उससे तुम्हारा कोई मतलब नहीं।
असल में है।
हाँ, मैं वहां जा रही हूँ। डेनिस मुझे एयरपोर्ट तक छोड़ देगा। वो मानता है कि मैं आराम कर सकती हूँ।
तुम झूठ बोल रही हो। डेनिस को लगता है कि तुम प्रेग्नेंट हो, उसे नहीं पता तुम कहाँ जा रही हो। ओह, क्यों ना मैं उसे मिसकैरेज के बारे में बता दूँ, उसे शायद दिलचस्पी होगी।
तुम हिम्मत नहीं करोगी।
देखो मुझे।
Hello Yana.
Hello
Hi honey, क्या तुमने अपने काम खत्म कर दिए?
<laughs> हाँ हाँ, हम अभी जा सकते हैं।
डेनिस, मुझे तुम्हें कुछ बताना होगा, वो बहुत ज़रूरी है।
अगर काम के बारे में तो आज नहीं, हमें जाना होगा। अगर कुछ ज़रूरी है तो मेरे असिस्टेंट को बता देना। हम्म।
हम्म, हम्म।
<laughs>
ओह, तुम दोनों लंच के लिए बिल्कुल वक्त पर आए हो। क्यों ना हम साथ बैठकर लंच करें?
ओह Ana, मुझे मुझे तुम्हारे बारे में बहुत चिंता हो रही है मेरी बच्ची।
ग्रैंडमा प्लीज़ आप चिंता मत कीजिए, मैं कुछ दिनों में उसके पास पहुँच जाऊँगा और आप हर रोज़ उससे वीडियो कॉल पर बात कर सकती हैं।
ये सच है। आज की टेक्नोलॉजी के साथ आपको हमारी Ana और इस घर के बीच में भी दूरी महसूस नहीं होगी।
ओह, मुझे होगी, मुझे सच में वो महसूस होगी।
Ana की ड्रेस रेडी हो गई, आप उसे दे दीजिए।
हम्म,
मेरा है सच में?
हम्म।
आह, ये कितना सुंदर है।
तुम्हारा मतलब है तुम्हें ये पसंद आया? सच में Ana? ये लो, ऐसे में तुम इसे पहनकर क्यों नहीं देखती? तुम्हें सच बताऊं, मुझे नाप के बारे में चिंता है, लेकिन क्या क्या होगा अगर ये ज्यादा टाइट हो तो?
अ, अभी?
अभी क्यों नहीं? मेरे लिए ये करो।
हाँ, ट्राई करके देख लो।
ठीक है।
डेनिस बेटा, बस मुझे फिर से बताओ, इज़राइल में उस रिजॉर्ट के बारे में ऐसा क्या खास है जो हमारे पास यहाँ नहीं है?
दरअसल उनके पास काफ़ी सारे स्पेशलिस्ट हैं, वो प्रेग्नेंट वुमेन को डिलीवरी के लिए तैयार करते हैं और उनके पास बहुत सारी।
हम्म।
माँ, वो एक रिसोर्ट इतना नहीं है जितना वो एक क्लिनिक है। ये इंटरनेट पर है। उनके पास योगा क्लासेस भी हैं, वो भी प्रेग्नेंट औरतों के लिए।
ओ ओ मैं लगभग भूल ही गई। ओजाना, ड्रेस के पीछे एक क्लास्प है, Ana वो अकेले नहीं संभाल पाएगी।
हाँ, मैं अभी जाकर ले आती हूँ।
मैं करूंगी।
आह, मैं इस खराब ड्रेस को कैसे बांधूं?
एक्सक्यूज मी Ana, क्या मैं अंदर आ सकती हूँ?
हाँ हाँ।
मुझे पता था यही होगा। मुझे पता था तुम इस क्लास को संभाल नहीं पाओगी। इसके लिए माफ करना। मैं तुमसे वादा करती हूँ कि जो अगली ड्रेस मैं तुम्हारे लिए बनाऊंगी उसका एक ढंग का क्लास्प होगा, ठीक आगे की तरफ। तुम कितनी खूबसूरत लड़की हो, ये तुम पर बहुत अच्छा लग रहा है और मैंने बिल्कुल सही नाप चुना है।
हाँ।
चलो इस ड्रेस को सबको दिखाते हैं, पूरे परिवार को। अब चलो, जल्दी चलो।
हाँ।
ओह माय गुडनेस, तुम कितनी सुंदर लड़की हो, सच में तुम कितनी खूबसूरत हो। मुझे तो डर लग रहा है कि कहीं तुम्हें नजर न लग जाए मेरी बच्ची, मेरी कीमती बच्ची। चलो भी, वो सब हमारा इंतजार कर रहे हैं।
क्या मैं थोड़ी देर के लिए लेट सकती हूँ?
चलो।
मुझे थोड़ा आराम चाहिए सफ़र से पहले।
तुम लेटोगी और तुम्हें थोड़ा आराम मिलेगा, मैं तुमसे वादा करती हूँ। लेकिन अब चलते हैं, सब तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, उन्हें ड्रेस दिखानी होगी। अभी चलो मेरे साथ, चलो मेरे साथ, मेरी प्यारी बच्ची, मेरे साथ आओ।
ये क्या गिरा? ये क्या है? हाँ? क्या है ये? ये क्या चल रहा है? हाँ? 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 ये सब क्या चल रहा है?
काफ़ी देर हो गई उन्हें। Ana को पैकिंग भी तो करनी है।
उन्हें थोड़ा और वक्त देते हैं। मॉम ने वो ड्रेस सीने में इतनी एनर्जी और प्यार लगाया है।
हम्म अगर एक लड़की नई ड्रेस पहनकर देख रही है तो वो बिल्लियों के लिए कैट ट्रिप की तरह है।
मैं इमेजिन कर सकता हूँ ग्रैंडमा उसे कैट वॉक करा रही होगी।
मैं जाकर देख कर आती हूँ।
ओके।
वो क्या है? मुझे दो। मुझे वो चीज़ दो अभी।
आप कुछ गलत समझ रही है, सिर्फ़ मैटरनिटी बेल्ट है, मैं कसम खाती हूँ।
क्या मैटरनिटी बेल्ट? मुझे वो दो। वो चीज़ मुझे दो। क्या क्या कैसे ये मैटरनिटी बेल्ट कैसे हो सकती है? इससे ये बेल्ट ये मैटरनिटी बेल्ट नहीं है।
मॉम प्लीज़ शांत हो जाइए, क्या हुआ?
ये देखो ये देखो ये पहना था उसने। ये मैटरनिटी बेल्ट है ये बोल रही है। ये तुम्हें पता है ये क्या है? हाँ ये लो रखो तुम।
आह, मॉम प्लीज़ शांत हो जाइए।
यकीन नहीं हो रहा है।
ओह गॉड, बेटा ये है तुम्हारी प्रेग्नेंट बीवी का पेट।
सच में? ओ my God!
ओह गुडनेस
माँ।
कहाँ है वो? दरवाज़ा खोलो!
oh my गुडनेस
मैं मैं सब कुछ समझा सकती हूँ।
तुम्हें सब कुछ बताना होगा। चलो।
मैंने उसे अपना परिवार समझा। एक बेटी की तरह प्यार किया उसे मैंने।
माँ।
मैं बहुत मैं बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ।
लेकिन तुम प्रेग्नेंट थी ना?
हाँ, मैं प्रेग्नेंट थी, पर मेरा मिसकैरेज हो गया था।
माँ वेलेरिया जल्दी एंबुलेंस को बुलाओ। ओजाना जल्दी पानी लेकर आओ।
हाँ बुलाती हूँ।
ग्रैंडमा
माँ अपने आप को संभालो माँ। हाँ हाँ।
ग्रैंडमा आपको क्या हुआ है?
दादी माँ की तबीयत कैसी है?
उन्हें लगता है ये एक स्ट्रोक है।
मुझे माफ़ कर दो डेनिस। मैं तुम्हारी कसम खाकर कहती हूँ, किसी से झूठ नहीं बोलना चाहती थी।
हर बार की तरह।
ये सच में मुझे सच्चाई बताना चाहती थी, लेकिन मैं मैं नहीं बता पाई। मैं बस
ये सब काफ़ी इंटरेस्टिंग है। मुझे एक बात बताओ। एक बच्चा खोने के बाद तुम प्रेग्नेंट होने का नाटक कैसे कर सकती हो?
मैं डरी हुई थी कि तुम सब मुझसे नफरत करोगे। मैंने सच में सोचा तुम मुझ पर इल्ज़ाम लगाओगे बच्चे की मौत के लिए,
मैं बेबी का फादर था, पर मुझे नहीं पता था कि वो है ही नहीं। सच बताओ है ना, क्या तुम्हें अजीब नहीं लगा जब मैं तुम्हारे नकली पेट को छूता था, अपने बीबी को कहानी सुनाता था? क्या वो मजाक था? क्या वाकई?
आप जिस नंबर पर कॉल कर रहे हैं वो इस वक्त उपलब्ध नहीं है। कृपया थोड़ी देर बाद कॉल करें।
मेरी बहन पहले ही क्लिनिक पर पहुँच चुकी होगी, अपनी नई प्रेगनेंसी के लिए तैयार हो रही होगी। मैं अब और चुप नहीं रह सकती। मुझे डेनिस को उसके बच्चे के बारे में बताना होगा। उसका जानना ज़रूरी है।
क्योंकि मैं मैं कुछ भी कहने पर झेलती। मैं नहीं चाहती थी कि किसी को उस खबर की वजह से बुरा लगे। तुम सब कितने खुश थे और तुम्हारा परिवार कितना खुश था। तुम्हारी दादी तो बस उस प्रेगनेंसी के लिए ही जी रही थी। मैं उन्हें दुखी नहीं करना चाहती थी।
आखिर तुम सोच क्या रही थी? इसी तरह तुम झूठ बोलती जाती और फिर क्या? जब हमारा बच्चा मरा तब क्या तुम्हें कुछ भी महसूस हुआ?
मैं लगभग खुद मर गई थी।
अब मुझे समझ में आया तुम अपनी मॉम के पास क्यों जाना चाहती थी। तुम्हें अपना नकली पेट छुपाने के लिए कुछ वक्त चाहिए था। तुमने वो पहन लिया और हम सबको धोखा देती रही। और अब इज़राइल के लिए एक ट्रिप, ये सब किस लिए?
मुझे उस वक्त अच्छा महसूस नहीं हो रहा था। मैं अपना इलाज करवाना चाहती थी। मैंने सोचा तुम आओगे और फिर से प्रेग्नेंट हो जाऊंगी।
हमारे बीच सब कुछ खत्म हो चुका है।
मैं क्या करूं? मैं उसे ये बताऊं भी कैसे? वो कहाँ है?
हेलो।
गुड इवनिंग। इतनी देर से कॉल करने के लिए माफ़ी चाहूँगी। डेनिस से बात करनी है।
हाँ, डेनिस अभी घर पर नहीं है। असल में कोई भी घर पर नहीं है। तुम्हें यकीन नहीं होगा कि यहाँ पर क्या हुआ है। मुझे तुम्हें उस बारे में बताना तो नहीं चाहिए, लेकिन आ, तुम अपनी बहन से पूछ लेना।
ये सब किस बारे में था?
ये एक फिल्म की तरह दिखता है, हमारा बच्चा इस शो के स्टार के रूप में।
कमाल है। जब मैं छह साल का था, मैंने एक शानदार ड्राइंग देखी, एक बच्चे की किताब जिसका नाम था टेल्स, और वो सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के बारे में था। क्या मैं इसे छू सकता हूँ? मैं ध्यान रखूंगा।
बिल्कुल, तुम छू सकते हो।
कैसे? वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती है?
ठीक है, चलो उठो। बहुत हो गया झेलना। ज्यादातर गलती तुम्हारी ही थी। तुम ही थे जिसने बच्चा खोया। अब तुम्हारा दूसरा बच्चा, उनका कोई हक नहीं है तुम्हें जज करने का।
रीशा, मेरी चिंता मत करो।
हाँ,
प्लीज घर जाओ और आराम करो। मैं घबरा जाती हूँ, तुम आसानी से थक जाते हो, तुम ये नहीं कर सकते।
माँ, मुझे अभी यहीं रहना है, आपके साथ में। मुझे बिल्कुल ठीक लग रहा है, सच में।
हाँ।
स्कैन तो नॉर्मल है।
ये जानकर अच्छा लगा।
मम्मी और मैं सच में दुआ कर रहे थे कि दादी जल्दी ठीक हो जाएं।
हम उनका ब्लड प्रेशर स्टेबलाइज करेंगे। उन्हें थोड़ी देर के लिए यहाँ रखिए, फिर हम देखते हैं।
शुक्रिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
क्या मैं उन्हें देख सकती हूँ?
हाँ, पर याद रखना वो इमोशनल ना हो। आइए। हाँ, मैं क्या कह सकता हूँ, हम सबको सदमा लगा है, लेकिन किस्मत अच्छी है कि कोई भारी नुकसान नहीं हुआ है। वो कोई स्ट्रोक नहीं था, वो एक हाइपरटेंसिव क्राइसिस था। तो हम आपका शुक्रिया अदा कर सकते हैं हमें सही वक्त पर बुलाने के लिए। मैं इनके लिए कुछ आगे के लिए दवाइयाँ लिख देता हूँ। आप लोग पेशेंट को परेशान मत कीजिएगा, इन्हें शांति और सुकून की ज़रूरत है।
ओके।
दादी,
वो कहाँ? डेनिस कहाँ है? क्या क्या वो उसके साथ है?
वलेरिया?
ओ ठीक है, मैं उसे बुलाती हूँ। वो इस सब के बाद काफ़ी घबराया हुआ होगा। हाय डेनिस, डॉक्टर ने कहा है कि वो स्ट्रोक नहीं था, वो ठीक है। वो पूछ रही हैं कि तुम कहाँ हो। हाँ ठीक है। मॉम, डेनिस पहले ही अस्पताल पहुंच चुका है, वो जल्द आ जाएगा।
मुझे बस ये समझ में नहीं आ रहा है, वो सच कैसे छुपा सकती है हम सब लोगों से? अपना बच्चा वो पैदा नहीं करना चाहती है।
माँ, इस बारे में इतना मत सोचिए। अभी जो जरूरी है वो ये है कि आप ठीक हो।
क्या उसने सोचा कि हम जानवर हैं कि हम उसे घर से बाहर निकाल देंगे?
उन्होंने उससे बात की जब वो मीटिंग में थी और उसकी दादी अस्पताल में थी। उसने सब कुछ छोड़ दिया और वहां से चली गई।
तुम्हें क्या लगता है मेरी बहन पहले ही इजराइल के लिए निकल चुकी है?
मुझे तो ऐसा नहीं लगता, पर एक बात तो जरूर है, उसकी दादी अब भी अस्पताल में है, बस तुम्हारी बहन की वजह से।
तुम्हें लगता है उन्हें पता चल गया वो प्रेग्नेंट नहीं है?
ऐसा हो सकता है।
अगर उन झूठों का आखिरकार खुलासा हो सकता है।
माँ, क्या आपको थोड़ा पानी चाहिए या जूस?
नहीं।
ओजाना ने कॉल किया, उसने कहा कि उसने कुछ ताज़ा चिकन सूप बनाया है। क्या आप चाहती हैं कि वो थोड़ा ले आए?
नहीं शुक्रिया।
तुम यहाँ क्या करने आई हो? तुम्हारे लिए यहाँ कोई जगह नहीं है।
मैं इसलिए आई थी क्योंकि मैं माफ़ी मांगना चाहती थी।
तुम झूठी हो। तुम दुनिया की सबसे बड़ी झूठी औरत हो।
यह सब तुम्हारी वजह से हो रहा है।
मैं मैं खुद को आप सबको मिसकैरेज के बारे में बताने की हिम्मत नहीं जुटा पाई क्योंकि मैं आप सबको परेशान नहीं करना चाहती।
शांत हो जाइए।
परेशान? वैसे भी हम सब परेशान होते। हम सब तुम्हारे साथ शोक मना सकते थे, लेकिन तुमने क्या किया? तुम हमेशा नौटंकी करती हो। इस बार तुमने प्रेग्नेंट होने का नाटक किया। तुमने हमसे झूठ बोला। तुम जानती हो ये एक गुनाह है। क्या तुम नहीं जानती है कितना गंभीर है?
इसे कमरे से बाहर निकालो, बाहर निकालो इसे।
मॉम प्लीज़ ज़रा मुझे समझिए।
मैं प्लीज़ तुमसे विनती करती हूँ, चली जाओ। प्लीज़ शांत हो जाओ। माँ।
तुम यहाँ वापस क्यों आई?
मैं तुम्हारी दादी के बारे में घबराई हुई थी। मेरी वजह से उनकी तबीयत खराब हुई। मैं माफ़ी मांगना चाहती थी।
तुम मेरी ग्रैंडमा के लिए परेशान थी? तुम मज़ाक कर रही हो, तुम इस लायक नहीं, तुम सिर्फ़ अपने बारे में सोचती हो। तुम्हारी ये माफिया अब किसी काम की नहीं है।
नहीं, मैं सच में सॉरी बोलना चाहती थी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, कसम खाती हूँ। काश मैं ये मानने के लिए ना डरती कि मेरा मिसकैरेज हो गया था।
तुम्हारे आंसुओं से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बेहतर होगा यहाँ से चली जाओ।
रुको डेनिस, मैं तुमसे विनती करती हूँ, प्लीज़ मेरी बात सुनो।
ये हम सब के लिए बेहतर होगा अगर तुम इसी वक्त अपनी मॉम के पास चली जाओ। मैं तुमसे अब कोई बात नहीं करना चाहता, सब कुछ खत्म हो चुका है।